हेलो दोस्तों तो आज मैं आ गया अपने Tutorial के साथ, जिसमें आप लोगों को बताऊंगा कैसे करें football को अपनी ungli par स्पिन। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने ये Tutorial बनाया है अपने एक्सपीरियंसेस के साथ और मैंने इसे कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट तो इस Tutorial की ये रहेगी कि जो भी आप इस ball को स्पिन करेंगे, इसका balance उसकी स्पीड पे डिपेंड करेगा। जितना तेज़ आप ball को स्पिन करेंगे, आप उतने अच्छे तरीके से उसको balance कर पाएंगे। तो इस बात का आपको ज़रूर ध्यान देना होगा। और हाँ, इस वीडियो के एंड में एक प्रो टिप है, तो मैं ज़रूर चाहूँगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें और इस प्रो टिप के बाद आप इसे और अच्छे से कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप अपने राइट हैंड की फिंगर पे ball को स्पिन करना चाहते हैं तो अपने लेफ्ट हैंड की मदद से अपने राइट हैंड में ball को दें और चेक करें कि आपकी जो ग्रिप है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए ताकि आप ball को और तेज़ी से स्पिन कर पाएँ। आप मेरे फिंगर्स और थंब की पोजीशनिंग को ध्यान से देखिए और ये भी देखिए कि मैंने ball कैसे रखा हुआ है, और आप इस इनिशियल मूवमेंट को practice कीजिए ताकि आप ठीक से रिलीज़ कर पाएँ। स्टेप टू, रिलीज़। तो ग्रिप बनाने के बाद आप ball को कुछ इस तरह रिलीज़ करेंगे, इसमें आप अपनी रिस्ट को रोटेट करेंगे और ये ज़रूर ध्यान रखेंगे कि ball सीधी घूम रही है वर्टिकल एक्सिस के अराउंड। अगर ये ज़रा सी भी टेढ़ी होती है तो आप इससे चूक जाएंगे और स्पिन नहीं कर पाएंगे, ताकि क्योंकि balance ही नहीं बनेगा। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप ठीक से इसकी practice करें। तो दोस्तों, रिलीज़ की practice करने से पहले आप इस स्टेप को ज़रूर ध्यान से देखें जिसमें आप अपनी ग्रिप पे ध्यान दें। फिंगर्स की पोजीशनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक अच्छे रिलीज़ के लिए। एक अच्छे रिलीज़ के बाद आपको इसको कैच करने की practice करनी है ताकि आप ball को जज कर पाएँ और आपके हाथ इस मूवमेंट के यूज टू हो जाएं। आप अपनी ungli को ball के निचले हिस्से के सेंट्रल पार्ट पर प्लेस करने की कोशिश कीजिए, जिससे कि आप ball का balance ठीक से बना पाएंगे और इसे स्पिन कर पाएंगे। अगर आपने पिछले स्टेप यानी कि ball को हाथों के मूवमेंट पे जज करने की practice की होगी तो आप ये भी ठीक से कर पाएंगे। अगर आपने मेरे पिछले बताए हुए सारे स्टेप्स की ठीक से practice की होगी तो आपको ball स्पिन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आप इसे आराम से कर पाएंगे। Ball को कुछ इस तरह से आपको रिलीज़ करना है कि वो सीधी घूमे। अगर उसमें ज़रा सा भी एंगल होगा तो आप इसे balance नहीं कर पाएंगे। Ball को आप अपने नेल्स के टिप पे स्पिन करेंगे ताकि वो बहुत लंबे टाइम के लिए स्पिन हो सके एज़ कंपेयर टू स्किन के। स्किन पर ball लंबे टाइम के लिए नहीं स्पिन कर पाती। थोड़ा सा भी डिसबैलेंस होने के बाद ball इधर उधर मूव करेगी तो आपको क्या करना है, फिंगर से उसको चेज करना है ताकि आप दोबारा उसे balance में ला सकें। थोड़ी देर के बाद स्पिन करने के बाद ball स्लो हो जाएगी, तो इस स्पीड को मेंटेन करने के लिए आप ball को स्लैप कर सकते हैं जिससे ball दोबारा उस स्पीड पर वापस आ जाए। और ये स्लैप आपको ball के निचले हिस्से के बाद अपनी ungli के पास करना है। प्रो टिप आपके लिए ये है कि आपको ज़रूरी नहीं है कि आप स्टार्टिंग में ही बहुत तेज़ ball को स्पिन कर पाएँ। आपको इतना भी तेज़ ball को स्पिन नहीं करना है कि आप इसे कंट्रोल में ही ना ला पाए और इतना ही स्लो नहीं करना है कि आप इसे balance ना कर पाए। तो आपको शुरुआत में स्पिन थोड़ी मीडियम रखनी है और धीरे धीरे जैसे ही आप practice करते हुए इस पर अच्छे होते जाएंगे, अपनी स्पीड को बढ़ाना है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने ज़रूर इस Tutorial से कुछ सीखा होगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें ताकि मैं और Tutorial बनाने के लिए मोटिवेटेड रह पाऊँ। Thank you.